शाम के नाश्ते का वक्त है और बच्चों ने कहा मम्मा chilli potato fry बना दो, तो मैंने भी कह दिया बस अभी बना के लाती हूँ, क्योंकि इसे बनाना बहुत आसान है। तो चलिए Recipe देख लेते हैं। तो आलू को छील के पानी में रख लीजिए ताकि ये काले ना पड़े। दोनों तरफ से इसको इस तरह से काट लीजिए और इसे फेंकिएगा मत, इसकी सब्जी बना लीजिएगा। और देखिए इस तरह से मोटे मोटे पीस पहले निकाल लीजिएगा, उसके बाद इसको फ्रेंच फ्राइज़ की तरह काट लीजिएगा थोड़े मोटे पीसेस में। काटने के बाद वापस इसे पानी में डाल लीजिएगा ताकि ये काले ना पड़े। 2 से 3 बार अच्छी तरह से धो भी लीजिएगा। अब एक बर्तन में 3 से 4 ग्लास पानी उबलने के लिए चढ़ा दीजिएगा। उबाल आने पर 1 चम्मच नमक डाल दीजिएगा और इन आलूओं को इसमें डाल दीजिएगा। देखिएगा कि पानी बिल्कुल शांत हो गया है। उसके बाद वापस इसके उबाल आने का वेट करिएगा और जैसे ही वापस इसमें उबाल आएगी, ज़्यादा देर नहीं, सिर्फ 1 मिनट हमें इन आलूओं को पकाना है। और इसके बाद तुरंत इसे गर्म पानी से हटा लीजिएगा, तो छन्नी में आप इसे छान लीजिएगा। अभी आलू बहुत गर्म है, कुकिंग अभी भी चालू है, इसलिए फ्रिज का ठंडा पानी डाल के इसकी कुकिंग रोक दीजिएगा। इसके बाद इसे आप एक बर्तन में निकाल लीजिएगा और एक अलग प्लेट में आप 2 चम्मच ले लीजिएगा मैदा, क्योंकि इसकी हमें कोटिंग बनानी है। और 1 चम्मच लेंगे हम इसमें कॉर्नफ्लावर का और 1 चम्मच ही लेंगे हम इसमें चावल के आटे का। 1/4 छोटा चम्मच डाल देंगे हम इसमें नमक और 1/4 छोटा चम्मच ही कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे। उसके बाद इसे बिल्कुल अच्छी तरह से मिला लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके इस मिक्सचर को हम आलूओं में डालते जाएंगे और इस तरह से आलू को मिलाते जाएंगे। आप चाहे तो इसे चम्मच से भी मिला सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा बिल्कुल हल्के हाथों से मिलाना है और ऐसे मिलाना है कि कोटिंग पूरे आलूओं में लग जाए। इसके बाद इन आलूओं को ढक के आप रख दीजिएगा फ्रीज़र में, यस फ्रिज में नहीं, फ्रीज़र में 15 से 20 मिनट के लिए, ताकि ये बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडे हो जाएं। और 15 मिनट बाद फ्रीज़र से निकाल के इसे हल्का सा हिला लीजिएगा। ऑयल अच्छा गर्मा गर्म रहे तब इसमें इन आलूओं को धीरे धीरे करके डाल दीजिएगा। एक साथ बहुत सारे आलू मत डालिएगा वरना फ्राई होने में प्रॉब्लम जाएगी। और तेज़ आंच में इसे तब तक फ्राई करिएगा जब तक इसमें अच्छा सा कलर ना आ जाए। और लगभग 3 से 4 मिनट सिकने के बाद देखिए आलू इतने बढ़िया फ्राई हो गए हैं। तो बस आप इसे एक प्लेट में निकाल लीजिएगा और निकालने के बाद बाकी बचे आलूओं को भी इसी तरह से फ्राई कर लीजिएगा। ये आलू अभी बिल्कुल गर्मा गर्म है और क्रिस्पी हैं। बिना देर किए इसे जल्दी से हम छौंका लगा लेते हैं। तो एक कढ़ाई में मैं ले लूँगी यहाँ पर आधा चम्मच के करीब ऑयल, और ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा मैं इसमें डाल दूंगी 7 से 8 लहसुन की कलियां जिसे मैंने लंबे टुकड़ों में काटा हुआ है, एक प्याज है जिसे मैंने लंबे टुकड़ों में काटा हुआ है और 3 से 4 मैं यहाँ पे हरी मिर्चियाँ ले रही हूँ।
और बस इसे अच्छी तरह से चलाकर कलर चेंज हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। और मैंने अभी यहाँ आंच तेज़ रखी हुई है। उसके बाद आधा छोटा चम्मच इसमें लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। जैसे ही पाउडर डालेंगे थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा ताकि मिर्च ना जले। और अब मैं इसमें 1/4 छोटा चम्मच काली मिर्च का डाल रही हूँ। 1 बड़ा चम्मच के करीब मैं इसमें चिली सॉस डालूंगी और 1 बड़ा चम्मच के करीब ही मैं इसमें टमाटो सॉस डालूंगी। एक बार चला लेंगे, उसके बाद इसमें हम डाल देंगे आलू। उसके बाद 1 बड़ा चम्मच के करीब मैं इसमें तिल डाल रही हूँ और थोड़ा सा मैं इसमें विनेगर ऐड करूँगी आधा छोटा चम्मच के करीब। उसके बाद इसे आप बिल्कुल अच्छी तरह से चला लीजिएगा ताकि जितने भी आलू हैं उसमें अच्छी तरह से कोटिंग हो जाए। उसके बाद 1 छोटा चम्मच कॉर्नफ्लावर लेंगे, ठंडे पानी में घोलेंगे। उसके बाद इसमें डाल देंगे, 2 से 3 मिनट चलाते हुए पका लेंगे। और देखिए बिल्कुल बन के तैयार हो गया है हमारा chilli potato fry. बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी बनता है। बच्चों को तो ये पसंद आता ही है, बड़े भी इसे उंगलियां चाट चाट के खाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे एक बार आप घर में ज़रूर ट्राई करिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगा। मैं मिलूंगी अब आपको अपनी अगली डिश के साथ। तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा।